स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल ऑन स्टडी क्लास पर। जैसा कि आप लोग एक सीरीज देख रहे हैं जिसमें आज हम लोग भूटान के बारे में पढ़ रहे हैं। आप जो है अभी भारत के पड़ोसी के देश का सीरीज देख रहे हैं, ठीक है। तो उसमें भूटान है, इसमें कुछ विशेष नहीं है, परंतु कुछ पॉइंट को आपको ध्यान में रखना चाहिए। इससे क्या है, एलिमिनेट करने में भी आपको सुविधा होगा। तो चलिए जानते हैं थोड़ा सा इसका परिचय में। तो भूटान भारत का प्रमुख पड़ोसी देश है। यह एक पर्वतीय देश है जो पूर्वी हिमाचल के मध्य अवस्थित है। यानी कि पूर्वी हिमालय जो है, हिमालय, ठीक है ना, हिमालय के मध्य अवस्थित है। क्लियर। भूटान का जो ये सब है उतना ध्यान नहीं रखिएगा, परंतु भारत के बारे में अक्षांश जो है वो सब ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगला है भूटान का क्षेत्रफल अगर पूछा जाए तो ये सब बढ़ने घटने वाला चीज़ नहीं है लगभग। सो यहाँ पर छियालीस हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर ध्यान में रखिएगा। क्लियर। भूटान के उत्तर में चीन, पूरब में अरुणाचल प्रदेश, दक्षिण में असम तथा पश्चिम में सिक्किम स्थित है। इनमें से पूछा जा सकता है, क्या पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन से राज्य भूटान से संपर्क नहीं करते हैं या इनमें से कौन राज्य भूटान से संपर्क करते हैं। इस तरह से जो है आपका ऑब्जेक्टिव बनेगा एग्जाम में। सो यहाँ पर आप अगर भारत के राज्य में बात करें तो अरुणाचल प्रदेश, दक्षिण में असम, पश्चिम में सिक्किम को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश, असम और सिक्किम। क्लियर। चलिए आगे की ओर हम लोग बढ़े तो अगला है कि इसकी जो राजधानी है वो क्या है, थिम्फू है। क्या है, थिम्फू है, ठीक। अगला पॉइंट आपका थोड़ा सा स्थलाकृति में देख ले तो आपका फिगर यहाँ से दिख रहा होगा किस तरह से भारत भूटान का नक्शा है, ठीक है ना। ये जो है भूटान का नक्शा है। अगला जो है आपका इधर वह है भूटान के दक्षिण किनारे पर लगभग 16 किलोमीटर चौड़ा मैदान पट्टी है जिसको द्वार कहते हैं। क्या कहते हैं, द्वार कहते हैं। ये अगला पॉइंट इसमें बनेगा आपका इन पर्वतमालाओं, बाकी सब जो है पर्वत है जिनकी ऊंचाई भी है, उनमें से उत्तर में ग्रेटर हिमालय है। ऐसा सवाल पूछा जा सकता है कि ग्रेटर हिमालय है, यानी कि ऑप्शन रहेगा भारत, उसके बाद रहेगा Nepal, भूटान, तो आप किस में मारिएगा, तो ग्रेटर हिमालय जो है वो भूटान में है। सो इसको ध्यान में रखना है। जिसके भूटान में सर्वाधिक ऊंचाई कितना है तो पचहत्तर सौ चौहत्तर मीटर। क्लियर। ग्रेटर हिमालय की ऊंचाई कितना है, पचहत्तर सौ चौहत्तर मीटर।
अगर जलवायु की बात कर लिया जाए तो उतनी हमको पता नहीं रखनी है इसके बारे में, परंतु थोड़ा सा भूटान की जलवायु पर्वतीय मानसूनी है। हम लोगों का मानसूनी है, उनका पर्वतीय मानसूनी है, ठीक है। और इसके बारे में डिटेल नहीं पता करना है। वहाँ पर ठंडी रहती है और वर्षा लगभग एवरेज में 200 होती है, ठीक है ना। तो वह सब मुद्दा नहीं है, 200 से 250 होती है। तो अगला जो है, भूटान की जनसंख्या तेईस पॉइंट अट्ठाईस लाख दो हज़ार सात के हिसाब से है। तो ये मैं डाटा इसलिए बता रहा हूँ कि आप इसका अनुमान जो है लगा सकते हैं कि अभी क्या होगा, क्या हो सकता है अगर इस पर कुछ कहा जाए तो। क्लियर। तो इसका जो रेट है जनसंख्या वृद्धि का वह है एक पॉइंट नाइन, यानी कि जो रेट होनी चाहिए उससे भी थोड़ा सा कम है। क्लियर। अगला जो है वह है कि यहाँ पर जो है थिम्फू और पुनाखा जो है, अगर पूछा जा सकता है, थिम्फू को तो जान चुके हैं कि ये भूटान का क्या है, राजधानी है, परंतु पुनाखा को भी ध्यान में रखिएगा, वहाँ का एक पर मतलब यही दोनों प्रमुख शहर है, नगर है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। और क्या इसमें ध्यान में रखना है, तो आप थोड़ा सा अगर साक्षरता दर को देखें तो वहाँ पर बयालीस प्रतिशत ही है। तो इसका मतलब समझ पा रहे हैं, हैं कि ये गरीब ही देश होगा, पिछड़ा ही देश होगा, बात समझ पा रहे हैं। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अगर किसी भी तरह से अगर सवाल आया जाए आपके सब एग्जाम में और भूटान उसमें ऑप्शन हो तो इसके अकॉर्डिंग हम लोग पता कर सकते हैं कि वो क्या कर सकता है, क्या बात समझ पा रहे हैं ना। तो चलिए यहाँ पर अगर आगे देखा जाए तो यह 2008 के मानव विकास सूचकांक में भूटान का स्थान कितना है, एक सौ तैंतीसवां है। इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिए। तो ये जो मानव विकास सूचकांक जो है वो अभी का भी और करेंट जितना चलते रहता है उसमें भारत का विशेष करके ध्यान में रखिएगा, क्योंकि ये सब एग्जाम में आते हैं। फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि आज का वीडियो उतना लेंदी नहीं होगा क्योंकि इसमें डिटेल कुछ दिया नहीं है। तो फिर अगले हम लोग पड़ोसी देश के बारे में अगले वीडियो में बात करेंगे। तब तक आ, आप लोग अच्छे से पढ़ाई कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.